साथियों, आपके अपने YouTube channel Student Care Plus पर आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज IFMS 3.0 पर surrender bill Kaise banaen जाते हैं इसके बारे में अपन विस्तार से step by step जानेंगे। तो सबसे पहले IFMS 3.0 के माध्यम से अपन लॉगिन होते हैं, असेस वर्क स्पेस में अपन चलते हैं और डेस्क टू के माध्यम से डीडीओ लॉगिन के जो डीडीओ रोल है उसके माध्यम से लॉगिन होते हैं। यहाँ डिसबर्समेंट इंजन में से एम्प्लॉय मैनेजमेंट पर अपन क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस अपने सामने ओपन होगा। सबसे पहले साथियों अपने को ये ध्यान रखना है कि यहाँ my role में अप्रूवर सेलेक्ट होना चाहिए। उसके बाद में सबसे पहला जो कार्य करना है या चेक करना है वो ये है, वर्क फ्लो कॉन्फ़िगरेशन से प्रोसेस टास्क असाइनमेंट पर अपने को क्लिक करना है। यहाँ जो प्रोसेस लिस्ट दी हुई है उसको ओपन करना है और surrender bill ऑप्शन आएगा, उस surrender bill पर क्लिक करके चेकर, मेकर और अप्रूवल तीनों रोल असाइन करने हैं। मैंने मेरे केस में तीनों रोल असाइन कर रखे हैं, चेकर, मेकर और अप्रूवर का, तो यहाँ मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, केवल आपकी जानकारी के लिए बताया है। उसके बाद में अपने को जो कार्य करना है वो ये करना है, आप देख पा रहे हैं लेफ्ट साइड में जो विंडो है छोटी सी, उसमें सैंक्शन ऑप्शन दिया हुआ है। सैंक्शन पर क्लिक करेंगे और सैंक्शन में रिक्वेस्ट लीव सरेंडर इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस अपने को दिखाई देगा, ऐड सरेंडर लीव इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है और जिन जिन कर्मचारियों का अपने को सरेंडर लीव बनाना है उन उन कर्मचारियों को यहाँ अपने को ऐड करना है वन बाय वन करते हुए। जैसे मेरे केस में सबसे पहले मैं एक कर्मचारी को ऐड करता हूँ, उसके बाद में दूसरे कर्मचारी को ऐड करूँगा। जिस कर्मचारी को मुझे यहाँ ऐड करना है, ऐड लीव इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। जैसे अपन क्लिक करते हैं तो अपने सामने ऐसी जो डिटेल है वह आती है। यहाँ ब्लॉक ईयर अपने को सिलेक्ट करना है। ब्लॉक ईयर में 2024-25 का बना रहे हैं तो ये अपने को सेलेक्ट करना है। अप्लाई डेट, कर्मचारी ने कब अप्लाई किया था ये डेट अपने को यहाँ सेलेक्ट करनी है। बैलेंस लीव, कर्मचारी के खाते में कितनी पीएल लीव बची हुई है वो अपने को यहाँ इंटर करनी है, मतलब टोटल पीएल उनके पास कितनी है वो यहाँ इंटर करनी है। यहाँ अपने को 15 इंटर करनी है क्योंकि 15 दिन का सरेंडर लीव अपने को बनाना है। यहाँ डॉक्यूमेंट्स टाइप में या आप लीव सरेंडर सैंक्शन यहाँ सेलेक्ट करेंगे और डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ ऑर्डर डाल सकते हैं, ऑर्डर यहाँ मेंशन करेंगे और ब्राउज फीचर के माध्यम से जो फाइल आपने डेस्कटॉप पर या जहाँ कहीं भी सेव कर रखी है वहाँ से अपने को यहाँ सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ अपने को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आप नीचे देख पा रहे हैं सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं एक यस कंफर्मेशन विंडो ओपन होती है और यहाँ अपने को यस करना है।
प्रोसेस के बाद में अपने को सक्सेसफुली का मैसेज दिखाई देगा, request has been successfully submitted and forward to HO for approval. HO role पर रिक्वेस्ट भेज दी गई है, यहाँ अपने को ओके करना है। उसके बाद में अगर उसी ग्रुप में किसी दूसरे व्यक्ति का और surrender bill बनाना है, अर्थात दो व्यक्तियों का अपने को surrender bill बनाना है, तो वही प्रोसेस अपने को अपनानी है। ऐड करने के लिए सैंक्शन में जाएंगे, रिक्वेस्ट लीव सरेंडर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और ऐड सरेंडर लीव इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। और जिस कर्मचारी का मुझे और ऐड करना है उस वाले कर्मचारी को फिर वापस मुझे ऐड लीव पर क्लिक करना है। वही डिटेल है वो भरनी है कि कौन से ईयर का अपन बना रहे हैं, अप्लाई डेट क्या है वह अपने को यहाँ मेंशन करनी है और उसके खाते में कितनी पीएल बची हुई है वह मेंशन करनी है। पंद्रह दिन यहाँ सरेंडर लीव बनाना है वह करना है। डॉक्यूमेंट्स टाइप में वही लीव सरेंडर सैंक्शन है और यहाँ वही स्थिति अपने को ऑर्डर यहाँ मेंशन करना है और वो ऑर्डर यहाँ आपने कहाँ सेव कर रखा है यहाँ से अपने को वह ऑर्डर यहाँ सेलेक्ट करना है। और उसके बाद में अपन यहाँ ओपन पर क्लिक करते हैं और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कन्फर्मेशन करना है, यस वाले विंडो पर अपन क्लिक करेंगे तो कुछ देर की प्रोसेस के बाद में अपने सामने ऐसा पॉपअप ओपन होगा कि आपकी रिक्वेस्ट है वह सक्सेसफुली सबमिट हो गई है और forwarded to HO for approval, approval के लिए एचओ रोल को भेज दी गई है। यहाँ अपने को ओके करना है। जो रिक्वेस्ट जनरेट की है उसको वेरीफाई करना है तो अपने को एचओ रोल में चलना है। तो एचओ रोल में चलने के लिए यहाँ जो फोटो दी हुई है, नाम दिया हुआ है डीडीओ का, वहाँ अपने को क्लिक करना है और चेंज डेस्क एंड रोल इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। जैसे वहाँ क्लिक करते हैं ऐसा इंटरफेस आएगा। असेस वर्क स्पेस अपन ओपन करेंगे और डेस्क वन के माध्यम से एचओ रोल पर अपने को क्लिक करना है। डिस्बर्समेंट इंजन में से एम्प्लॉय मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी अपने को ये ध्यान रखना है कि यहाँ माई रोल में अप्रूवर ही होना चाहिए और यहाँ अपने को जो कार्य करना है वो ये करना है कि लेफ्ट साइड में जो सैंक्शन दी हुई है इस सैंक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। लीव सरेंडर रिक्वेस्ट है इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। जैसे ही लीव सरेंडर वाले ऑप्शन पर अपन क्लिक करते हैं, दो कर्मचारियों को यहाँ अपन ने ऐड किया था, वो दोनों कर्मचारी यहाँ दिखाई दे रहे हैं। वन बाय वन करते हुए यहाँ अपने को कर्मचारियों को वेरीफाई करना है। यहाँ जो फर्स्ट कर्मचारी है उसको मैं वेरीफाई कर रहा हूँ। यहाँ कुछ डिटेल दी हुई है, यहाँ आप डिटेल चेक कर लेंगे और उसके बाद में वेरीफाई कर देंगे। यहाँ जैसे ही अब कन्फर्मेशन विंडो आएगी उसमें दिया हुआ है कि लीव बैलेंस चौंतीस थी और पंद्रह का सरेंडर लीव बना रहे हैं और अब जो बची हुई है नेट बैलेंस वो उन्नीस बची हुई है। बिल्कुल यहाँ यस पर क्लिक कर देंगे, सक्सेसफुली हो गया है। दूसरा जो कर्मचारी है उसको भी अपने को यहाँ वेरीफाई करना है।
यहाँ वही प्रोसेस अपनानी है और बाकायदा चेक करते हुए यहाँ पर अपने को वेरीफाई करना है। दोनों कर्मचारी वेरीफाई हो गए हैं। उसके बाद में यहाँ अपने को क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करने के बाद में जनरेट सैंक्शन इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। जैसे ही जनरेट सैंक्शन पर क्लिक करते हैं, ऐसी कंफर्मेशन विंडो आती है, यस अपने को करना है। Your sanction is generated successfully with sanction number. Sanction number आ गए हैं और अपनी जो रिक्वेस्ट है वह सक्सेस हो गई है। यहाँ अपने को ओके, ओके करना है और जैसे ही अपन ओके करते हैं, कुछ समय की प्रोसेस के बाद में ऐसा इंटरफेस अपने सामने ओपन होता है जिसके माध्यम से अपने को ई साइन करना होता है। ई साइन वाले ऑप्शन पर नीचे यहाँ अपने को क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, कुछ समय की प्रोसेस है, उसके बाद में ई साइन के लिए ऑप्शन मांग रहा है कि आप आधार नंबर से ई साइन करना चाहते हैं या फिर वर्चुअल आईडी के माध्यम से आप ई साइन करना चाहते हैं। तो यहाँ आधार नंबर के माध्यम से अपन ई साइन करेंगे तो डीडीओ के यहाँ आधार नंबर अपने को मेंशन करने हैं। डीडीओ के आधार नंबर मेंशन करने के बाद में यहाँ चेकबॉक्स पर अपने को क्लिक करना है और उसके बाद में रिक्वेस्ट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। डीडीओ के पास ओटीपी चली गई है, यहाँ ओटीपी यहाँ अपने को मेंशन करनी है और उसके बाद में सबमिट करना है। जैसे ही अपन सबमिट करेंगे, कुछ समय प्रोसेसिंग में लग सकता है और उसके बाद में अपनी जो फाइल है वह सक्सेसफुली ई साइन हो जाएगी। Your documents has been e signed successfully. यहाँ अपने को ओके करना है। अपनी जो फाइल है वह ई साइन सक्सेसफुली हो गई है, अपन देख पा रहे हैं यहाँ टिक मार्क हो गया है, ग्रीन टिक लग गया है। यहाँ इस वाली फाइल को अपने को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड हो जाने के बाद में इस वाले ऑप्शन से अपने को क्लिक करना है, मतलब हटा देना है। यह कार्य था ई साइन तक, यह एचओ रोल में कर रहे थे। तो साथियों एचओ रोल का कार्य पूरा होना है, पूरा हो गया है। अब अपने को वापस डीडीओ रोल में जाना है। तो यहाँ फोटो पर अपन क्लिक करेंगे। फोटो पर क्लिक करने के बाद में चेंज डेस्क एंड रोल इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। वापस वही प्रक्रिया अपनानी है। यहाँ डेस्क टू के माध्यम से डीडीओ रोल अपने को ओपन करना है और यहाँ एम्प्लॉय मैनेजमेंट पर क्लिक करके मेन इंटरफेस पर अपन आते हैं। अब डीडीओ रोल पर अपने को क्या कार्य करना है, ध्यान रहे यहाँ अप्रूवर सेलेक्ट होना चाहिए और उसके बाद में अपन देख पा रहे हैं यहाँ अपने को जो कार्य करना है वह यह है कि बिल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। बिल वाले ऑप्शन पर आप देख पा रहे हैं नीचे ऑप्शन दिया हुआ है surrender bill. इस surrender bill वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है और surrender bill वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में बिल जनरेशन पहला ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर अपने को क्लिक करना है। यहाँ ब्लॉक ईयर अपने को सिलेक्ट करना है, चौबीस पच्चीस है। ग्रुप, जिस ग्रुप का अपन ने surrender bill बनाया है वह ग्रुप अपने को सिलेक्ट करना है और यहाँ सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दो कर्मचारियों का मैंने यहाँ बनाया है तो यहाँ दोनों को मैं सिलेक्ट करूंगा और इनिशिएट वाले ऑप्शन पर मुझे क्लिक करना है। जैसे ही मैं यस करता हूं, जो बिल रेफरेंस नंबर है वह सक्सेसफुली सबमिटेड हो गया है, मतलब बिल है वो इनिशिएट हो गया है। यहाँ ओके करेंगे और यहाँ ओके करने के बाद में अब जो अपने को कार्य करना है, देखो वापस चलना है, surrender bill है, बिल जनरेशन अपन देख चुके हैं। अब अपने को कार्य क्या करना है, बिल लिस्ट वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। वही बिल, बिल में surrender bill, surrender bill में बिल लिस्ट, इस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन में वापस वही प्रोसेस, पे ईयर चौबीस पच्चीस है, पे मंथ इसी मंथ में अपने को बनाया है, बिल नवंबर है, और ग्रुप कौन सा ग्रुप था वह वह अपने को ग्रुप सेलेक्ट करना है और यहाँ सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे, आपका जो बिल है जो जनरेट अपन ने किया है वह आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ चेक बॉक्स पर अपने को क्लिक करना है। आप चाहें तो यहाँ रिपोर्ट भी देख सकते हैं और देखना ही चाहिए, रिपोर्ट देखने के बाद ही आपको बिल ट्रेजरी को फॉरवर्ड करना है। एक बार अच्छे से आप रिपोर्ट है वह देख लें। रिपोर्ट में इनर, आउटर और शेड्यूल देखने के बाद में अपने को बिल प्रोसेस करना है। बिल प्रोसेस करने के लिए आपको सबसे पहले जो बिल नंबर दिए हुए हैं उस बिल नंबर पर क्लिक करना है। जैसे ही बिल नंबर पर क्लिक करेंगे, यहाँ डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अगर बिल गलत बन गया है तो यहाँ से आप बिल को डिलीट भी कर सकते हैं। अब नीचे देख पाएंगे आप डॉक्यूमेंट टाइप में आप अदर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ डिस्क्रिप्शन में आप ऑफिस ऑर्डर मेंशन कर सकते हैं। ऑफिस ऑर्डर मेंशन करने के बाद में यहाँ ब्राउज फीचर के माध्यम से अपने को वो फाइल सेलेक्ट करनी है जहाँ अपन ने सेव कर रखी है। तो यहाँ अपन फाइल सेलेक्ट करेंगे और ओपन पर क्लिक करते हैं। ये फाइल है, ये डॉक्यूमेंट है, यह अपलोड हो गया है और यहाँ नीचे ऑप्शन दिया हुआ है प्रोसेस। इसके माध्यम से अब अपने को प्रोसेस करना है। प्रोसेस वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ अपने को चेकबॉक्स हैं, सभी चेकबॉक्स पर क्लिक करना है और यस वाले ऑप्शन पर अपने को क्लिक करना है। डीडीओ के पास ओटीपी चली जाएगी। इस ओटीपी को मेंशन करने के बाद में यहाँ प्रोसेस वाली टेब है, उस प्रोसेस पर अपने को क्लिक करना है। प्रोसेस क्लिक करने के बाद में कंफर्मेशन विंडो आएगी और ओके करना है। आप देख पा रहे हैं इस प्रकार आपका जो surrender bill है वह ट्रेजरी को फॉरवर्ड हो गया है। यहाँ bill not forwarded to treasury लिखा हुआ था, यहाँ पेंडिंग एट ट्रेजरी लेवल ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से भी अपन चेक कर सकते हैं और यहाँ से न करके यहाँ अपन जो बिल स्टेटस है, बिल वाले ऑप्शन में जो बिल स्टेटस दिया हुआ है, यहाँ से भी अपन उसको चेक कर सकते हैं बिल को कि बिल कौन से लेवल पर पेंडिंग पड़ा हुआ है। तो साथियों, यह थी एक सिंपल प्रोसेस surrender bill बनाने की। Thank you.